चौबीस के चुनाव में सबसे ज्यादा दिलचस्प लड़ाई अगर कहीं दिखाई दी तो वो राज्य है पंजाब, क्योंकि जहां बाकी प्रदेशों में Congress और आप मिलकर चुनाव लड़ रहे हैं, वो भी पंजाब में एक दूसरे के खिलाफ थे। तो वहीं इस बार अकाली दल और BJP के रास्ते भी अलग अलग हो चुके हैं। ऐसे में क्या कहा पंजाब का समीकरण, देखिए news twenty four today Chanakya Lok Sabha analysis.
Punjab एक प्रदेश, यहां इस बार के लोकसभा चुनाव का पूरा समीकरण बाकी किसी भी प्रदेश से अलग रहा। Congress और आम आदमी पार्टी पूरे देश में गठबंधन में लड़ी, लेकिन पंजाब में एक दूसरे के खिलाफ फाइट की। यही नहीं, पंजाब में हमेशा गठबंधन में लड़ने वाली पार्टियां भारतीय जनता पार्टी और अकाली दल भी इस बार एक दूसरे के खिलाफ खड़े रहे। अब नतीजा क्या होगा वो चार जून को पता चलेगा, लेकिन नतीजों से ठीक पहले news twenty four today's Chanakya Lok Sabha analysis में पंजाब में समीकरण कुछ इस तरह बैठा कि सारी सीटों और वोट शेयर बट गया है। वोट शेयर और सीट दोनों में Congress और BJP में कांटे की टक्कर है। News twenty four today's Chanakya analysis के मुताबिक BJP को पंजाब में उनतीस फीसदी वोट मिल रहे हैं, वहीं Congress को करीब इकतीस फीसदी वोट मिल रहे हैं, जबकि आपको सोलह फीसदी वोट मिलने का अनुमान है। तो वहीं अन्य के खाते में चौबीस फीसदी वोट शेयर जाता हुआ नजर आ रहा है, जिसमें अकाली दल भी शामिल है। वहीं सीटों की बात करें तो BJP और Congress को चार चार सीटें मिल रही हैं। वहीं news twenty four today's Chanakya analysis के मुताबिक error of margin plus minus तीन सीट का है, जबकि आपको दो के मार्जिन के साथ दो सीटें और अन्य के खाते में तीन सीटें जाती हुई नजर आ रही। News twenty four today's Chanakya Lok Sabha analysis के अलावा देश के कई नामी चैनलों और एजेंसियों ने भी अपने आंकड़े जारी किए। दूसरे exit poll पर नजर डालें तो आज तक प्लस एक्सिस माई इंडिया में BJP को शून्य से दो, Congress को सात से नौ, आपको दो से चार, एस ए डी यानी शिरोमणि अकाली दल को दो से तीन और अदर्स के खाते में शून्य से एक सीट जा सकती। A B P plus C voter के सर्वे में BJP को एक से तीन, Congress को छह से आठ, आपको तीन से पांच, वहीं शिरोमणि अकाली दल को शून्य। रिपब्लिक प्लस मैटराइज के सर्वे में BJP को शून्य से दो, Congress को शून्य से तीन, आपको तीन से छह, वहीं अदर्स को शून्य से दो सीटें मिल सकती। न्यूज अठारह मेगा exit poll में BJP को दो से चार, Congress को आठ से दस, आपको शून्य से एक, वहीं अदर्स को शून्य। इंडिया टीवी exit poll ने BJP को दो से तीन सीटें, Congress को दो से तीन, आपको दो से चार और शिरोमणि अकाली दल को एक से तीन सीटों का अनुमान लगाया। पंजाब में आपकी सरकार बनने के बावजूद लोकसभा के चुनाव में उसे बहुत ज्यादा फायदा मिलता नहीं दिख रहा। न केजरीवाल के बेल का कोई बहुत ज्यादा असर नजर आया, लेकिन BJP जो पंजाब में पहली बार अपने दम पर लोकसभा का चुनाव लड़ रही है, उसे जरूर यहां पर फायदा होता हुआ नजर आ रहा है, जबकि अकाली दल भी यहां पर अपनी जमीन की लड़ाई के लिए लड़ रही। कुल मिलाकर पंजाब का चुनाव बाकी किसी भी राज्य से अलग है। यहां पार्टियों के साथ साथ मतदाता भी बटा हुआ नजर आ रहा है। ऐसे में exit poll और महापोल के साथ साथ news twenty four today's Chanakya analysis का आंकड़ा आपके सामने है। ऐसे में चार जून को यह कितना सही साबित होता है या कितना गलत, ये तो ईवीएम की पेटी खुलने के बाद ही तय हो पाएगा। Bureau report, news twenty four. चुनाव मतलब news twenty four.